एलो दोस्तो हमारे यूटूब चैनल सक्सेस लाइफ में आप सब का स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे छुचुंदर के बारे में दोस्तो छुचुंदर के घड में रहने से क्या फाइदे होते हैं क्या नुकसान होता है और इसे भगाने के क् छुचुंदर का घड में आना शुब होता है या असुब होता है दोस्तो चुए जैसी आकरती का छुचुंदर सभी ने देखा होगा ये भूरे सफेद काले और मट मेले रंग का होता है ये बहुत ही खतरनाक प्रानी है जो चुए और साप को खाने की छमता रखता है उल्ल तो कहते हैं कि छुचुंदर जिस भी बैक्ति के चारों और घूम जाए तो समझो कि उसे निकट भविश्य में कोई बड़ा लाव होने वाला है इसी तरह चुचुंदर यदि घर के चारों और घूम जाए तो उस घर की बिपति तल जाती है माना जाता है कि जो बैक्ति दिवाली की रात को चुचुंदर देख ले तो उसकी किस्मत खुल जाती है इसके दिखने का मतलब है कि आप बेहत भाग्य साली हैं और धन से जुरी आपकी सारी समस्याएं खतम होने वाली है तो दोस्तों जिस घर में चुचुंदर गूमती रहती है वहां लक्षमी का आगमन होता है हाला कि जिस घर में साफ सफाई अतधिक है वहां चुचुंदर के आने के चांस कम हो जाते है जहां चुचुंदर होती है वहां चुवे, सांप, कीरे, मकोडे और अन्य तरह के जीब जन्तु नहीं होते है चुचुंदर जहां होती है वहां वैक्टेरिया नहीं होते हैं क्योंकि यह नहीं दिखने वाले वैक्टेरिया को खा जाते है दोस्तों छुचुन्दर के थूग की गिलीती Village काले नाग के जैसा भ्यांकर विश पाया जाता है कहते हैं कुचुन्दर आपके शरीर के जिस भी अंग पर थूग दे तो समझो उतना अंग सुन पर जाता है सिर के बालों पर थूख दे तो खोपरी का उतने हिस्से से बाल हमेशा के लिए जहर जाते हैं इसलिए इसका घर में होना खतरनाक है सोते समेश का ध्यान रखना होता है यदि आपके घर में छुचुंदर है तो घर के भोजन को उससे संकर्मित होने से में जान होगा दोस्तों चुचुंदर यदि बच्चयों को काट ले तो उनके सरीर में उसका जहर फैल सकता है जानवर को घर काटता है और वह अपने सिकार को काटते हैं तो इसके दांत लगते ही या कुछ सूज नहीं पारता मास्तिक में धूंद साज चा जाता है सांस ले में भी कुतुर कुतुर के खा जाएगी तो आपको इसका पता भी नहीं चलेगा इसका कारण यह है कि यह आपके अपने दूप से उतने हिस्से को सुन कर देती है यदि छुचुंदर ने ज्यादा काटा है तो एंटी रेवीज इंफेक्शन लगवाने पड़ते हैं कुत्ता बिल्ली चमगादर चुवा छुचुंदर नेवला लोमडी बाग सेर वह अन्य अस्तान पाई जानवरों के काटने पर लापड़वाही वरतने जैसे रेवीज होने का खतरा बढ़ जाता है इससे होने वाली बीमारी हाइड्रोफोबिया कहलाती है हैड्रोफोबिया होने से रोगी की मौट भी हो सकती है इसलिए आप चुचुंदर को हलके में ना ले या एक खतरनाक जीव है चुचुंदर को भगाने के लिए घर के हर कोने में रूज में पीपर्मेंट को लेकर रख दे पुदेनी की पत्ति या फूल को लेकर कूट ले और इसे चुचुंदर के या आने वाली जगाहों के पास रखंदे लाल मिर्च के पोडर को छुचुदर के आने जाने वाली जगाहों पर रखंदे इससे बहुत लाब होगा छुचुचुदर घर से भाग जाएं by टोस्तों छुचुचुदर लेकिन उसे खाती वो बीमार पड़ जाता है इसलिए उल्लू भी इसे नहीं खाते हैं चुशुंदर को खाने से दूसरे जीब इसलिए डरते हैं कि उसके ठूक की गिल्टियों में काले नाग के जैसा भैंकर विस पाया जाता है इसके दात लगते ही सिकार को कुछ सूज नहीं परता मास्तिक में धूंद छा जाती है सांस लेने में कर्ष्ट होता है और इसके बाद उसे लगवा मार जाता है जो की हम आपको आगे बताएं हैं चुशुंदर लगा तार अपने मूँ से बदबू छोड़ती रहती है जिसके कारण कोई भी खतरनाक जीव उसके पास नहीं फटकता है चुहा गिलहरी वह चुचुन्दर जैसे जानवरों में जहां चुहे का जीवन चक्र और सतन तीन साल है वहीं चुचुन्दर दस से तीस साल तक जीता है दोस्तों चुचुंदर के बारे में कहा जाता है कि जिस भवन में घूमती है वहां लक्षमी की विर्दी होती है हाला कि इसमें कितनी सच्चा है यह तो हम नहीं जानते हैं लेकिन एक बात तो तैह है कि जहां चुचुंदर होती है वहां चुहे साफ कीरे मकोरे और अन्य तरह के जीव जन्तू नहीं होते हैं यह घर के सारे वैक्टरियाओं को खा जाती है कहना चाहिए कि यह घर की बहुत बड़ी सफाई और सुरक्षा कर्मी होती है स्वाता इसलिए कहा गया होगा कि जहां यह होती है वहां लक्षमी का वास होता है दोस्तों हाला कि छुचुंदर जिस तरह अन्य जीव और जन्तूव के लिए खतरनाक होती है उसी तरह यह मानव के लिए भी खतरनाक हो सकती है अता यदि आपके घर में छुचुंदर है तो घर के भोजन को उससे बचा कर रखे, जूठा न करने दे, क्योंकि उसका थूख जहरिला होता है, दूसरी बात इसका भी ध्यान रखे कि छुचुंदर आपको काटे नहीं, वैसे वो किसी को अनवस से परिशान नहीं करती है घरों में चुए होते हैं, चुओं के घर में होने से क्या क्या होता है, इसे घर में कोई संकर्ट आता है, या कोई रोग या सोक होता है, चुओं से जुरी कई धारनाय समाज में पर्चलित है, तो चली दोस्तों जानते हैं कि क्या क्या होता है चुओं को घर में होने से, देशा रहता है ये भी मानना जाता है कि छुये हमारे घर की 30 शा मिर्दी को धीरे-धीरे कुतर कर गर्यां कि यह ईती दिनों में दिन और रात भर घूनते रहते हों तो समझ लिजिए कि किसी रोग या शत्रू का आकर्मन होने वाला है कहते हैं कि घर में चुहों ने होने से रोग या बीमारी फैलती है चुहों की संकर्मन फैलता है जहां जहां जाते हैं जिस समान पर बैठते हैं वहां बिमारिया भी छोड़ जाते हैं वास्तु सास्त्र के अनुसार चुहा नकार्तमक और ग्यानी सक्तियों का पर्तीक माना जाता है चुहों की मजूदगी से घर में मजूद लोगों की बुद्धी का भी बिनास होता है यह भी बड़ा ही अजीव है कि चुहों का घर में होना असुभ माना जाता है लेकिन चुचुचुदरे तो वह प्षुभ है जयाने कि घर में तो सुभ माना जाता और कैसे माना जाता वह हम बता रहे आपको कहते हैंं कि जिस भवन में चुचुदरे घून्थी है लक्षमी की विर्दी होती है यानि कि पैसों की विर्दी होती है दोस्तों को भगाने का तरीका भी हम आपको बताएंगे जो कि बहुत ही अच्छा है और घडेलू है दोस्तों को कुछ लोग मारने के लिए जहरी गiblyरण तोडने वाले पंडे का परियोग करते हैं चुह मारने वाला विस या गरणतोडने वाले पिंजरे अर दुकान्यूरें मिल जाते हैं लेकिन चुहों को मारने उसके सब को यह तुरंत नहटाया गया तो उसमें से बहुत ही बुड़ी दुर्धन यानि की बदबू आती है जो हमारे फेवरे और घर में रखी खादा बस्तूओं के लिए हानी कारक होती है वीच्छे या दवाओं में वारफिन होता है जो की मनुस अर दूसरा तरीका है रखी पर ल tutaj राफिहार को पिंचले पर कर अधियर कर आता है यह सबसे सडल तरीका और आशा Up दोस्तों की doch तरault की मदश्द सकते हैं जो जीव जन्टों को भाने का काम करते हैं तो है अच्छे से साफ सभाय कर करकर चले जाते है लिगें भाड़ी और तो सबसे अच्छा तो घरेलू तरीका होता है जिससे कि आपको कोई नुकसान भी नहीं होगा और आडाम से चुहत दुन दमागे भाग जाएगा तो उपड़ी यानि कि घरेलू उपाय हम जो बता रहे हैं वो आपके घर में ही मिल जाएगी पिपरमेंट को जानते होंगे पि सेनि की पति हैं फूल को लेकर पूट लें और इसे चुहें के बिल के पास या आने वाली जगाहों के पास रख दें यह गंद पी सहन नहीं कर पाते हैं और वहां से भाग जाते हैं लाल मिल्च के पॉड़र को चुहें के आने जाने वाली जगा पर रख दें तेजपत्ता बी चूह को मगाने का सभ्से अच्छा उपाई साबित होता है चूह कगाने का सबसे असान तोरीकला है ि इनसानों के बाल क्यूंकि इसे दूहेट रहते हैं तरह चुह इसको निगल से उनकी मौत हो जाती है इसलिए इसके नजदीक आने से भी यह काफी डरते हैं आप उसके यानि बिल के पास अपने बालों को बाल जो जारते हैं कंगी में जो बच जाते हैं वो बिल के पास आप रख सकते हैं उसे देखकर वो भाग जाएगा बहुत ही आराम से तो दोस्तों आज का ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं और लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और अगर अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं की हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें दन्यवाद अगर आपके लिए सुभ या असुभ होता है अगर आपके घर में मधुमक्की का च्टा है तो आपको हटाना चाहिए या नहीं हटाना चाहिए या फिर अगर मधु मक्की के छटा कहीं भी दिख जाए तो उसे ले कर आना चाहिए या नहीं आना चाहिए और अगर ले कर आ रहे हैं तो इससे क्या सुबलाब होगा यह सारी जान करें आज के इस वीडियो में हम आपको देंगे तो आप हमारा वीडियो लाश्ट तक जरूर देखें और लाश्ट तक हमारे वीडियो पर बने रहें दोस्तो अगर पसंद आये वीडियो तो लाइक से और कमेंट जरूर करें तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको बता दें कि मधुमक्की का छटा जो होता है बहुत ही चमतकारी होता है इसका जो मोम होता है उसमें बहुत ही जादा चमतकारी सक्तियां होती है और ये आपकी साथ जन्मों की गरीवी को भी मिटा सकता है तथा आपके सारे मनों कामना को या उसे धूप में सुखा दे इसके बाद आप इस और पींड बना ले और इस पींड को अपने घर में पूझा अस्तलine पे रहे लेए वही जब यह पींड आपके घर में रहे आपके घर में तब तक धन खतमया हो यह पींड धन बर्कत कराने का काम करता हा बस केवल आप इसे परते दिन गंगा जल से सनान कराने का काम करते रहें। दोस्तों वहीं आप मधुबन मक्खी के छटे को सुखा कर और उसे लाल कप्रे में बांध कर धन पेटी में रखने से घर में धन की बरकत होती है। इसे तावीज बना करके पहने से कारे में प्रागती होती है और कारे में सफलता मिलती है। दोस्तों वहीं अगर आपको किसी भी कारे में असफलता ही हासिर हो रही है तो आप इसे तावीज में भढ़ कर जरूर अपने गले में धारन करें। ऐसा करने से हमें देवी देपताओं की किरपा प्राप्ट होती है तो दोस्तों वही मधुमक्या के मौम का दुऊह और घर में दिखाने से घर से नकार्थ मक सकनया दूर हो जाती है और भूत-प्रेत आधी बाधाय समाप्त हो पूजन अस्तन पर रखने से हर कार्य मों की माला बनाकर अपने गले में पहन सकते हैं वहीं जो व्यक्ति गले में ऐसी माला धन करता है उस व्यक्ति को अर्ष्ट सिध्धान प्राप्थ हो तो सहद खाने के तो अपने कई फायदे सुने होंगे लेकिन क्या आपने मदुमक्खी के छत्ते खाने या उसे लगाने के फायदों के बारे में कभी सुना है मदुमक्खी का छत्ता मोम से बना होता है जो मदुमक्खियों के पेट की गड़ूंतियों से निकलता है कि से निकलने वाले vaxxcoma नारियल के तिल वायल मीला कर लिपढम बना सकते हैं आप हेर पे भी लगा सकते हैं अगर यह कि लिए भीडियो पसंद आया है तो यह कि अदिकर ळोल आपको यह लगे करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाईएगा ताकि आने वाला वीडियो आपको सबसे पहले मिले दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई एंड थैंक्स फोर वाचिंग माई वीडियो